असलाम उलेकुम क्लास कैसे आप सब उमीद करती हूँ आप ठीक होंगे आज हमारा मैथ का लेक्चर नबर थर्टीन है और हमारा टॉपिक नेम है अडिशन आपको पताना चाहिए अडिशन का साइन का उन्स है ये अडिशन का साइन है इसे ऐसे ही लिखने है अडिशन होता क्या है अडिशन में हम नंबर्स को एड करते हैं इसे जमा करते हैं अकठा करना जैसे आपके पास इसके आप एक्जेम्पल ऐसे ले सकते हैं कि अगर आपके पास two candies हैं आपके भाई ने आपको two or दे दी हैं तो आप उस two को उस two में add करेंगे और आप देखेंगे कि आपके पास कितनी candies हो गई हैं तो आप देखेंगे 2 और 2 कितनी आपके पास candies हैं, 4, इसी तरीके से हम ये numbers को add करेंगे, question number 1, add horizontally and then vertically, कुछ questions है, same वैसे ही है, लेकिन उनको हम पहले horizontally करेंगे, फिर हम उनको vertically करेंगे, question number A है, 16 plus 3, 16 के अंदर हमने 3 numbers को add करना है, जब हम 16 के अंदर 3 numbers को add करेंगे, counting तो आपको आती है, अब 16 के अंदर 3 numbers को add करके देखें, तो 19 आता है, लेकिन ये ही इन्होंने क्या किया है, 3 को पहले अगर हम लिख दें और 16 को बाद में, तब भी हमारे पास क्या आएगा, 19 ही आएगा, ये horizontally है, अब ये हम इसी question को vertically करेंगे, 16 हमने उपर लिख है, और आपने हमेशा ये बात याद रखनी है, अगर हमारे पास एक number है, तो ये हमारा right side पे आएगा, ना के left side पे, 6 के अंदर हमने 3 को add किया, तो 9 आगया, 1 का 1, ये हमारे पास क्या बन गया, 19, अब ये 3 उपर लिख दिया है, 16 नहीं थे, 3 के अंदर 6 को add करेंगे, तब भी 9 आएगा, और 1 का 1 ही आएगा, question number B है, 3 के अंदर हमने 5 को add करना है, जब हम 3 के अंदर 5 numbers add कर लेंगे, तो हमारे पास क्या आजाएगा, 8, इसी तरीके से 5 पहले लिख दिया है, 3 बाद में, 5 के अंदर 3 को add करेंगे, तो तब भी हमारे पास 8 ही आता है, अब इसी question को हम vertically करेंगे, 3 के अंदर 5 add करें, 8, 5 के अंदर 3 add करें, 8, question number C देखें, 11 के अंदर हमने 5 को add करना है, 11 के अंदर 5 को add करे हैं, जब आप देखेंगे, 11 के अंदर 5 को add करके, तो हमारे पास क्या आएगा, 16, 5 पहले लिख दिया है, 11 बाद में, तो ये भी हमारे पास क्या आएगा, 16, ये vertically अब आ गया, यही question 5 और 1 कितने होते हैं, 6, 1 का 1, 5 और 1 कितने होते हैं, 6, 1 का 1, अगला question है, D, 1 के अंदर हम 18 को add करना है, 18 और 1 कितने होते हैं, 19, 18 और 1, 19, अब यह vertically भी यह question है, 8 और 1, 9, 1 का 1, 8 और 1, 9, 1 का 1, 7, अब यह question number E है, 4 और 3, 4 के अंदर हम 3 को add करेंगे, तो हमारे पास आएगा, 7, 3 पहले लिख दिया है, 4 बाद में, 3 के अंदर 4 को add करेंगे, तब भी मारे पास 7 ही आए यह vertically question है, 4 और 3, 7, 3 और 4, 7, यह addition के question है, बहुत असान है, सिर्फ क्या फरक है, हमने horizontally भी किया है, vertically भी किया है, जब हमें numbers add करना, आ जाते हैं, तो हमें कोई मुश्किल नहीं हो जाई है, horizontally आ जाई है, फिर vertically, आपने इसे अच्छे से करें, अपने planets के page पे भी करें, अपनी करें के अपने है, एको बाप बने है, जाई है, खरक पाने है, इस नहीं है, तो हमें अपने हैं, अ